धर्म और परम धर्म दोनों में अंतर क्या है धर्म किसे कहते हैं आप खेती करते हैं आप बिंड में जाकर के कोई नौकरी करते हैं पुलिस करमी पुलिस का काम करता है गाड़ी चालक गाड़ी चलाता है जो जो व्यक्ति जो जो क्रिया अपने घर को चलाने के लिए तीन समय की रोटी पाने के लिए नाम प्रतिष्ठा येश्वईवव प्राप्ति के लिए जो मानव कर्म करता है उसी को धर्म कहते हैं कोई व्यापार करता है कोई जॉब करता है कोई बिजनस करता है कोई खेतिवाड़ी करता है यह सब धर्म के समान है यह सब धर्म के स्वरूप है लेकिन परमधर्म क्या है अपनी पतनी अपने बच्चे अपनी परिवार के पोशन के लिए जो हम कर्म करते हैं वो धर्म है लेकिन अपनी आत्मा के पोशन के लिए जो हम कर्म करते हैं उसको परम धर्म कहते हैं धर्म और परमधर्म में अंतर समझ में आ गया अरे सीधी बात बताएं या पंडाल के भार जो भी आप कर्म कर रहे हो वो सब धर्म हैं लेकिन इस पंडाल के भीतर एक आग्र बैट करके आप कुछ नहीं कर रहे हैं केवल कथा सुन रहे हैं यही परमधर्म हैं, यह परमधर्म किसके लिए कर रहे हैं आप, अपनी आत्मा को पोशित कर रहे हैं, अपनी बुद्धी को पोशित कर रहे हैं कथा सुना के, अपने मन को सुधार रहे हैं हम लोग, यहां कथा में लाकर के, हम से कुछ गलतियां बनती होंगी हमारे द्वारा कुछ न कुछ अपराध होते होंगे तो कथा में सुनकर के हम अपनी गलतियों को सुधारेंगे अपराधों से मुक्त होंगे इसलिए हम कथा में आये हैं यही परमधर्म है स्वयम को सुधारना स्वयम को सही पत पर चलाना इसी को परमधर्म कहते हैं भागवत का विशय क्या है परमधर्म सिखाना एक बात कहते हैं तो कोई अतिश्यक्ति नहीं है परमधर्म का मतलब क्या है परमधर्म का सीधा तात्पर है जीते जी भगवत प्राप्ति कराना मानव को भगवत प्राप्ति हो जाए वही परमधर्म का कारण है श्रीमत भागवत का विशे है जितने भी संसार में जीव है प्रत्यक जीव को परमात्मा की प्राप्ति हो यही परमधर्म है और भागवत वही सिखाती है बस सावधान हो जाईए धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष इन चारों को कहते हैं चतुरुविध पुरुशार्थ भागवत में धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ये चारों बाते नहीं बताई जाती ना यहां धर्म सिखाया जाएगा ना यहां अर्थ कैसे प्राप्त हो ये बताया जाएगा ना कामनाओं की पूर्तियां बताई जाएंगी ना मोक्ष की प्राप्ति बताई जाएगी यहां तो केवल और केवल जीते जी हम भगवान को कैसे मिलें यह बताया जाता है और यही परमधर्म है यही परमधर्म बागवत का विशे क्या है परमधर्म का बोध करा देना परमधर्म के बारे में बता देना